है लो बच्चों आज हम पढ़ेंगे ठेवन थ्योर्म और नॉटन थ्योर्म मेरे पास एक डाउट आया था कि बच्चों का कि भी सर हमें इस दोनों थ्योर्म में कमफिशन हो रहा है हम नुमेरिकल सॉल नहीं कर पा रहे हैं ठीक है बच्चों तो आज आपको इस लेक्चर वीडियो में आपको मैं बताऊंगा कि इन दोनों ही थ्योर्म में जो स्टैप्स है उसमें कहां सिमिलर्टी है और कहां डिसमिलर्टी है मतलब क्या फरक है इन दोनों की स्टैप के अंद ठीक है तो देखो थोरी तो आप बुग से पढ़ लोगे ठीक है फिर भी देखो आको में था रिकॉल कर देता हूं एत्व शॉट के अंदर देखिए थिरुन थर्म क्या बहुती धन देजिए जब किसी रेखिक जाल में रेखिक जाल में कोई लोड पतिबादा लोड देखिक गयो, सबीचों के लिए एक तुल्ले वुर्ट्टा शुरो तो इसे हम क्या बोलते हैं थी तीक है तथा इस जाल की संपुन प्रतिभादा जैड एक्विलेंट जैड एक्विलेंट तथा जैडल के शेनिक्रम सेउजयन से पतिस्तापित किया जा सकता है किसी भी रेखिग जाल में इस प्रिपत को पतिस्तापित किया जा सकता है जबकि जैड एक्विलेंट का मापन सभी श्रोतों को उनकी आंतिक पतिभादाओं से पतिस्तापित कर दिया गया हो और जितने भी वोड़ता श्रोत हैं उसे मापा गया हो खुले टर्मिनलों के द्वारा जिसके भी बहते हैं ठीक है हम मैं बोराओं दोफ़ बच्चों के इनिश्में थां दीजे ए लिनियर सरकेट इलिनयर सरकेट कंसेट्ट्स ओ लॉड रेश्टंस और इंप्रेंस इस शुट इस रिप्लेश्ट इस डीप्लेश्ट बैश्ट्ट्ष बैसी इस पीजिए जिए वी equivalent voltage at open terminals, equivalent impedance of whole network and load impedance ZL, ठीक है, while Z equivalent must be measured when all the sources are replaced by their internal impedances, ठीक है, अब देखिए, यह तो गई स्थोरम के अंदर, सेम बच्चों यहाँ पर एक समी होता है, जूर्टन में होता है, देखो क्या फरक है, यहाँ पर मनल जी में पास एक network है, वो जुड़ावा किससे है, जैल से जुड़ावा है, तो इसमें हम करते कहा है, धन दीजिए, यहाँ वोल्टे सोर्स और जैल डूक्रेंट किसमें होते हैं, तो यहाँ पर हम करते हैं, यहाँ पर हम करते हैं, शौर्ट सुकिट, तो बताओंगा बात में, हम क्या मानेंगे, फिर जहाँ पर जो network होता है, इसका total impedance क्या होता है, जैसे यहाँ पर था, यहाँ यहाँ पर parallel combination, यहाँ जैडल है, यहाँ परडल में कितना जाएगा, जैडल आ जाएगा, जैडल आ जाएगा, अब बार करते हैं, बच्चों देखो, इनकी numericals के step के, numericals में हमें करना क्या होता है, देखो, मैं पर इस step दिख रहाँ, कॉस्चन में, जो गीवन कोश्चन आपके पास आएगा, नमेरिकल आएगा, कॉस्चन में, जो भी resistance given है, जो भी resistance given है, किसमें? औम में, उसको, आप क्या मान लो? लो जैडल मान लो जैडल मान लो तो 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 अगर हम थेनिंद तो जहां आपने आरल को माना है न तो रिमूव कर दो किसको आरल को किसको आरल को एंड कंसिडर को वी ओसी देर जो भार्कियों क्या बोलेंगे धान देना जो हिंडिमिनों के बच्चे है उस पत्रोद आरल को हड़ा दीजिए और हां पर क्या मान लीजिए वी ओसी मान लीजिए ठीक है फिर देखिए स्टैप थर्ड माव बताऊंगा भी इसमे सब्सक्राइब करेंगे ठीक है कैसे अपने में करते हैं वह सब बताऊंगा भी आप इस टैप को लिख लेना शोटन स्वेट आपके नोट्स बन जाएंगे ट्रिकी बेस पर तिक है अब देखिए फिर फिर फैंड आउट वी ओसी जिस वी ओसी को आपने एजुमिक क्या था होना कि भी योमेश पास स्टैफ थाष रद्से देगा अब बच्टा क्या जड लेंट दैन देना जडं तब होता है मिज़र जब सभी शणियों को सभी श्रुतों का करतें रिप्लेश्ट करतेhoot है रिप्लेश्ट कणूे इंडे इंटनल इंप इंपिढेंसे और इंटनल इ जाड एक्यूलेंट देन फैंड आउट जैड एक्यूलेंट इस एड़ा बड़ा लिता हूं यह लिजे जाड एक्यूलेंट ठीक है फिदिक एस फिफ्थ लाच्ट टैप दो खास नहीं बच्चों दान दीजिए हम नहीं क्या बहला इस गीवन से किट का हम क्या करते हैं रेप प्लस इन तीनों का आप क्या किजिए सिरीष कंबिनेशन रखा दीजिए तो स्टैप जो होती है फिस्थ इसमें क्या रहता है यह सकेट है में डो करना पड़ता है और हम अप्लाई करते हैं किसको हम अप्लीश लोग को इसको हम तो प्लस जैड एक्यूलेंट टिक है तो यह सबस्क्राइब अब देखो सेम टू सेम इस्टैप बच्छो यहां होती है बत्थ थो अलका सा फरक है धंदो फरक क्या होता है जान दो इस्टैफ तो फिक्स रहेगी सेम तो जब आता है तो जो भी कोशन में जो गिवन रिष्टेंस है उसका क्या मालो आरल या फिर जड़ल मालो स्टैफ फिक्स रजाएगी फिर देखिए रिमूव आरल जैसे आपने रिमूव के था सिंट्री वहां पर आपकाम करना पड़ता है स्टैफ टू भी करेगी स्टै यहां पर आपना पड़ता है खुले टर्मिनल की वोड़ता यहां करते कहा है शौर्ट सक्ट एसी का मतलग क्या होता है शौर्ट सक्ट हिंदी में क्या बोलते हैं लगूपतित ठीक है वाय जूड़े वे जब होते हैं तो आक मेंने सक्टाइट लाश्व वीडियो के निदर फिर नुदा करके से श्टर थरद बच्चों सिंबल्सी बात है यहां आप व्योसी का किया था तुम क्या लगात थे के विदिया यहां हमें पता करना क्या है आई असी आप करेंठ है यहां तो आपका में क्या लोक के दिसborg काई करेंट लो चार्श्य में लैंठ क्रेंट डिवैडिंग रूल धरा विवाजन नियम जो को मैंने क्लास में समझा रखा है ठीक है तो आप मेरी जो गिवन नोट से जो मेरा जो लच्चर नोट से वह और उनको आट भंग से पढ़ना उससे भार कुशिन पेपर नहीं आएगा आगे देखिए इस्ट कर देंगे करने सेबगे को यहां पर भी हो यहां पर भी है सीए कंशेज नियुकд में तुम्ण सब्हुन बक्रों सब्रीय तो यहां में क्या रहा हुँ अईड का रहा हूं उन जो step first और step जो फोट है वो दूनों में कहा है common ठीक है अब अच्छी बात दोगो s fifth की यहां ने का डूब के था last में यह सकेट यहां पर रहा है इस फिर्फ जो हम डूब करते हैं स्टेफ फिर्फ मत जब करते हैं तो कौन से सटकेट करेंगे दिए सब करेंगे हमंस से मिलेगा прием nih cannot मिल जाएगा step five से मिल जाएगा यह में पर न में लगा आई यल लोड रा आई यल और समी का लगा दोगे सी डियार करंट डिवाइडिंग रूल कैसे आपको में सिखायता ही नोटन थेओर में पहले ठीक है तो जो बच्चे नहीं है मैं आपको अभी कह रहा हूं मैं लाश वीडियो पका देखना अध्यरोपन परमेकार का उसमेना कुस्म जा रखा है इस बारे में ठीक है उन्ची दुनों प्रडल में आगे दुनों का जाएंगे सम हो जाएंगे तो क्याएगा जैडिकलेंट प्लस जैडल ठीक है तो यह हमरे पास फरमुला बन जाएगा तो आप बच्चे दहान रखो कि थेनुन थरम में कौन लो जाएगे बढ़ यहाँ अपने फरेशित के डिशो भी से नसर के आएगा तो अभी आप इसको लिख लिए पहले राम से टिक है इसकी स्टैब है मागे बढ़ रहाँ तो मैं ऐसा कर रहा है अभी हाफलाल मैं इस थरम को मिटा रहा हूँ ठीक है मैं एक नुमेकल कर रहा ह हो इसके बेस्पे जो मुझसे पूछा गया है वाट्सअप नंबर पर आभी मुझसे पूलम शेक असकते हैं इस लौड़न के अंदर आखको पता है हमना लौड़न क्या हो गया है बढ़ गया है 31 माई तक ठीक है तो जितने में कोई डाउट्स हैं अलाम से आप पूछते रहे यह भी यह सद्ट के ठीक है फिर इसके अब देखिए हैं हमने कोश्युन करते हैं तो जो हम यह समानते हैं कि हमरे पास एक साकीट है माले लिजिए मेरे पास ऐए बैट्टी गिवन एक बैट्टी था सोफकैर ञिए ये मूलेजे कितने वोड का Пई वलोट माले ठीक है और यहां मेरे पासे क्थ श्रिषान से यहां भी मेर पासे कने से यहां मेरे पासे क्राइश्टर के अंच ही ठीकर अमनी कहले अद्धर पास부 Allah में यहां जहां मेरे पास 3 ओम है यहां मेरे पास कहा है 4 ओम है ठीक है ओधिक कॉश्चन में क्या है धान देना कॉश्चन की लंगज में पूरी यह भी लिखनी पाऊंगा मेरा बोर्ट तो छोटा है मैं कॉश्चन बोड़ेता हूं शोटन स्वीट इग्जामेन रेश्टेंस के अंदर क तो इभी रेश्टन सापको दे देगा वह ठीक है इसने कहां मालीजिए कि फोर ओम से फोर ओम से प्रवाहित धरा का मान ग्याद कीजिए किसके द्वरा थेवनिन थ्योरम के द्वरा जो बचे इंग्लिशन आंके हैं वह धन्दना क्या लखेंगे डिटर्माइन दा करेंट तुदर रेश्टेंस फोर ओम तुदर रेश्टेंस फोर ओम योजिंग थेवनिन थ्योरम ऐसा कॉशन आता है ठीक है अब कोई भी रेश्टेंस पका देगा अब देखिए अब बीना डरे बीना घबराए बेवज़े में जो स्टेप से उनको आफ फोलो के जिए आंसर अप सब्सक्राइब जाने फक्राइब फॉर्टा मांते थे तो में भी जो डो करатын angry ने दू सटेप एसाथ कराया हूं जे दून सट मैं क्या कर रहा हूं इसाथ perform करा हूँ दो कैसे लेखने गीवन फोर ओम एकोल टू कितना आरेल तान रहेगा उसको आप जड़ल भी मासते हो कोई दिक्रत नहीं है चलेगा तो दिखिए डैन टी-एच इन अभी सकीट एक नॉमल लेवे में क्या होगा कंवर्ट होगा देखो ऐसा हो जागा यहां पर कितना आएगा फाइव तो यह मेरे पास क्या बन जाएगा ऑपन सकेट बन जाएगा तो यहां पर हम करेंगे वी ओसी एजूम करेंगे जिसकी वेल्यू हमें निकालने है ठीक है अब देखिए स्टेप थर्ड इस विए सी को निकालते किसे हैं क्रिश्च्च वोटेश लो से जाब वोटेश डिवै इस गई कर देहां जाएगी और यहां पर दो यह ओपन सब्सक्राइब नहीं करेंगी बच्चों हमेशा भूल मजना सकीट थोरी करेंगी कंसर्प होता है जिस ब्रांच में जिस रेश्टेंस में कंट फ्लो नहीं होती वह हमारे वाइर क्या यूजलेस है क्या है यूजलेस इसे हम सकीर से ऐसा मानतें कि वह जुडवा ही नहीं है जैसे अभी कंट फ्लो नहीं हो सते कि से घ्रियों से उपकर भी हमारे नहीं है तो इसको आप चाहे हो तो क्या करो इगनोर रदो को एदिकत नहीं है आगे देखिए फिकन्ट यहां पर आगे जागी यहां पर आगे य आप एगी तो यह जो ब्रांच है यह वाल भी कहा है हमारे लिए सही नहीं है मतलब इसको हम एजुम नहीं करें तो भी चलेगा अब देखो तो बच्छों हुआ क्या धन देना यह जो करेंट है यह इसी लूप में जा रही है तो इस कंट कली सीरीज में को नहीं है वन ओम और लूप ना इसका कोई यूज नहीं हो रहा तो आपको मैंने क्या से कहता था वीडियार वोटेश डिवाइडिंग रूल अगर यह वाला वायर काम में नहीं आ रहा यूजलेस है तो यह वियोसी को हम डैटली क्या मांसते है कि यह कहां पैदा हो रही है कहां प्रडूस हो रह ना उसके शर्डूस डगा यह कोई वोड़ अपर होगी टो कितना है घुकस की अच्पनेगा रिश्टेश के और में तो कहेगा तो प्लस वन तो दिक्वाप कितना है काट एन्वाइड थ्री वोल्ट यह में पास वैल्ली ओ जई इसकी बियो से के तो यहां मेरे पास जो सब्सक्राइब कर देए तो आपको सूपर पोजिशन थ्वर में आको मैंने सखायता बैट्टी कैसे हड़ती है यहां पर कितना था मारे पास त्री यहां पर कोई नहीं था यहां मैं बढ़ा कर देखा एक नुट के यह लिजिए जैड एक्यूलेंट अब देखिए बच्छों सी बात धान दीजिए यह में पास रिष्टेंस है यह दोनों यह के पैडल में आग नहीं आएगा तो पैल मिन क आण तो कि इनको बहूं का दोनों का जो एक्योंन प्र सुन क्से है चाहिए बन जाएगा जया बन जाएगा तो बस हमारा अंसर आने को है देखो कैसे यह पूरी स्टेप फुल हो चुकिए लास्ट पर में गाता यह हम डराम डो करते हैं तो देखिए मैं स्टेप को मिटा रहा हूँ अभी हाथ ठीक है अब मारा अंसर आने वाले है बच्चों ताको डिलना डिलना नहीं इस बुक से इस यह हमने निकाल दिया कितना है हमारे पास अभी ग्यरा बटे टीन ओम आ गया तो बस हमें क्या गाता उसने चार ओम से प्रवाइद धर का मान दा करंट फ्रेंट तुदा रेश्टेंस फोर ओम तो फोर ओम यह रहा तो पोश्टिस से कंड निकलती तो कंड जागी ऐस जागी फ्लोती रहेगी तो बस यह जो मैंने आपको कहता ओम स्लो यह आप इसमी क्या दोगे अपलाई करोगे तो आई कितना हैगा व्योंसी व्योंसी कितना है हमारे पास टैन बाई थ्री निची कहा रहा है जैडल कितना है फोर फिर कितना रहें जड़िक लेंट गरा बटे टीन तो देखिए कितना हैगा टैन बाई थ्री टूएल बाई 11 अपोन में कितना थ्री ठीस थी केंसलाट हुआ यह टाइन ना पर कितना थर्टी तुन्टी थी तो टैन बाई-टून्टी थ्री एंपियर यह व्योंसी आग्या चाहो तो अब आप क्या करना अब नोड़न थर्म क स्टैप्स का फूलो करना ठीक है इसी कोशन के अंदर इसी कोशन के अंदर यह डेफिनेटली है क्या आगे पास आंसर कितना आएगा टैन बाई-टून्टी थी एंपियर ही आएगा